हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah। My name is Nupur Sharma. बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं दो दो पोएम्स, वो है FOG और for anne gregory. सबसे पहले टाइटल समझ लेते हैं। FOG का मतलब क्या होता है? FOG का मतलब होता है धुंध या फिर कोहरा, जिसे हम लोग बोलते हैं। सर्दियों में जो कोहरा हमें देखने को मिलता है, हम लोग हिल स्टेशन पे जाते हैं, बड़ा सुंदर लगता है वो कोहरा। लेकिन यहाँ जो है नेचर ने उसे किसी अलग सी ही चीज के साथ कंपेयर किया है। हम लोग शायद कोहरे को देखकर ये सब नहीं सोचते होंगे जो पोएट ने हमें सोचने पर मजबूर कर दिया है, वो हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा है for anne gregory. भाई सबसे पहले for anne gregory का मतलब है एन ग्रेगरी के लिए। अब anne gregory कौन है? anne gregory एक लड़की है जो बहुत खूबसूरत है, उसके ब्लॉन्ड हेयर है। ब्लॉन्ड हेयर यानी कि येलो बाल। अब जैसे कि इंडिया में काले घने बालों को पसंद किया जाता है, वैसे ही बच्चों यूरोप में ब्लॉन्ड या येलो हेयर वाली लड़कियों को बहुत खूबसूरत माना जाता है। इस खूबसूरत सी लड़की को पोएट एक मैसेज दे रहा है, वो मैसेज हम लोग इस पोएम में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले FOG को देख लेते हैं। बहुत छोटी सी पोएम है ये, ठीक है, बहुत छोटी सी है, टू लाइन पोएम है। हाइकू पोएम भी इसको बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं बच्चों? हाइकू पोएम। टू लाइंस की पोएम है। वैसे आप लोग कहोगे कि मैम यहाँ तो पांच लाइनें लिखी हैं, लेकिन अगर आप फुल स्टॉप पर ध्यान दें, the fog comes on little cat feet, ये पहली लाइन हो गई, it's it's looking over harbour and city and then moves on, ये सेकंड लाइन है। सिर्फ दो लाइन की पोएम है, शुरू होते ही खत्म हो जाती है, लेकिन इसके पीछे जो बातें छुपी हैं बच्चों वो बिल्कुल अलग से हैं। तो FOG कम्स, पोएट कह रहा है FOG आती है यानी कि धुंध आती है on little cat feet. Cat feet, यहाँ बिल्ली के साथ FOG को कंपेयर किया गया है। यहाँ बोला गया है कि जिस तरह से एक बिल्ली आती है ऐसे दबे पांव जो है वो आती है, वैसे ही FOG जो है वो दबे पांव आती है। आपने कभी ध्यान दिया होगा कि FOG कब आती है कब चली जाती है, इस बात का आप लोग अंदाजा नहीं लगा पाते हो। फटाफट से आती है और फटाफट से ये चुपचाप चली जाती है। जैसे बिल्ली जो है, बिल्ली भी कब आती है कब चली जाती है पता नहीं चलता। It sits looking over harbour and city and then moves on. वो कहते हैं it sits, वो बैठती है, ठीक है। FOG कैसे बैठती है? FOG जो है वो बैठती है और देखती है हार्बर। हार्बर का मतलब होता है बेटा पोर्ट। ये हार्बर शब्द आपने the ball poem में भी पढ़ा था, जहां उसकी बॉल खो गई थी। तो ये हार्बर का मतलब क्या है? हार्बर का मतलब होता है पोर्ट, जहां शिप वगैरह जो है वो रखी होती है। और सिटी के ऊपर वो छा जाती है, कोहरा छा जाता है और फिर वहां से चला जाता है। कोहरा जैसे आता है वैसे ही चला जाता है। इसको डिटेल में आपको मैं इमेज के थ्रू जो है वो समझाती हूँ। देखो भाई यहाँ ना, ये देखो बिल्ली कैसे बैठी हुई है। बिल्ली कैसे बैठती है? बिल्ली जो है ना ऐसे, आपने बिल्ली को बैठे हुए देखा होगा, बिल्ली इस तरह से जो है वो बैठती है अपने हॉन्चेस पे, जिस तरह से हम अपने पैरों के बल जो है, घुटनों के बल जो है ऐसे बैठ जाते हैं ना, वैसे ही बिल्ली जो है वो बैठती है। जिस तरह से बिल्ली बैठती है उस तरह से FOG की शेप को कंपेयर किया गया है। यहाँ देखो ये FOG कैसे उसने एयर एरिया को जो है वो कवर कर रखा है, वैसे यहाँ बिल्ली ने कवर कर रखा है, यहाँ बिल्ली के साथ FOG को कंपेयर किया गया है। एक बात बहुत ज़रूरी है यहाँ पर जो आपको याद रखनी है, एक तो पोएट ने उसे कैट के साथ भी कंपेयर किया है, और जो है एक और कंपैरिजन है यहाँ पर, वो है खुशियां। ठीक है, खुशियां और गम। जिस तरह से खुशियां आती हैं और चली जाती हैं, हम हमेशा तो खुश नहीं रहते, ठीक है, हमारे पास कोई हैप्पीनेस है, हमने कोई नई चीज़ खरीदी, हमारे पास हमने कुछ, कोई भी किसी चीज़ से हमें खुशी मिली, तो वो खुशी कितनी टेम्पररी होती है। हम लोग अभी खुश हैं, थोड़ी देर बाद हम लोग दुखी हो जाएंगे। वैसे ही पोएट कहता है कि वैसे ही दुख भी होते हैं, दुख कब आते हैं और दुख कब चले जाते हैं पता ही नहीं चलता। ठीक है, हम हमेशा किसी को क्या कहते हैं, अगर कोई दुखी होता है तो हम क्या कहते हैं, भाई कोई बात नहीं, दुखी हो थोड़ी देर बाद खुश हो जाओगे, दुखी दुख जो है वो हमेशा नहीं रहता। वैसे ही जिस तरह से FOG आती है, धुंध आती है और चली जाती है, उसी तरीके से खुशियां आती हैं चली जाती है, दुख भी आता है और चले जाता है, इसलिए हमें परेशान नहीं होना चाहिए। यहाँ सीधा सीधा कंपैरिजन कैट के साथ किया गया है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स देख लेते हैं। हाइकू पोयम है ये, जैसे कि मैंने आपको बताया हाइकू पोयम का मतलब होता है बच्चों टू लाइन पोयम, ठीक है, टू लाइन पोयम है ये। साथ ही साथ ये बताती है poet's appreciation for nature. Poet nature को अप्रिशिएट कर रहा है। देखो हम लोग क्या करते हैं ना, हम नेचर को बहुत फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, हम लोग नेचर की ब्यूटी को पहचानते ही नहीं है, मतलब ध्यान ही नहीं देते हैं। हमारे आसपास इतनी खूबसूरत जो है वो चीज़ें हैं, जैसे कि आ, जैसे एक पार्क है मेरे घर के पास, तो मुझे याद आ रहा है कि हम लोग उस पार्क में जाते थे ना, तो पार्क में बहुत सारे जैसे छोटे छोटे पार्क्स बने हुए थे। वहाँ एक पार्क में एक बोर्ड लगा हुआ था, उस बोर्ड के ऊपर लिखा था कि यहाँ आपने फ़ोन यूज़ नहीं करना है, आप यहाँ पर बेंचेस पर बैठे और आप यहाँ चिड़िया जो है चिड़िया की आवाज़ को सुनो, यहाँ पर फ्लावर्स को देखो, यहाँ देखो, यहाँ गिनो कि हरा रंग कितने तरीके का होता है। ठीक है, जैसे कि आपने खुद ही देखा होगा, आप कभी पार्क में जाओगे ना तो बहुत सारे पेड़ होंगे, आप देखना हर पेड़ की जो पत्तियां होती हैं उनका कलर बिल्कुल डिफरेंट होता है, पता नहीं सौ तरीके का हरा रंग जो है वो आपको देखने को मिल सकता है। तो वहाँ वो कहते हैं कि इंसेक्ट्स को जो है आप लोग देखो, स्क्विरल्स को देखो, मतलब गिलहरियां देखो, बर्ड देखो, यानी कि यहाँ बैठकर आप नेचर को जो है एंजॉय करो, क्योंकि लोग फोन पे ही जाके बात करते रहते हैं पार्क में या खेलने में लगे रहते हैं। तो उसी तरीके से उन्होंने भी कहा था नेचर को अप्रिशिएट करो। वैसे ही पोएट भी कह रहे हैं कि हम नेचर को अप्रिशिएट नहीं करते हैं, नेचर से हम लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं, नेचर की ब्यूटी को एक्सप्लोर कर सकते हैं। तभी तो लोग जाते हैं घर वर छोड़कर हिल स्टेशन पर घूमने के लिए, वहां जाकर धुंध देखने ही तो जाते हैं, कितनी खूबसूरत लगती है। वही वो कह रहे हैं कि नेचर को आप अप्रिशिएट कीजिए। Comparison with a cat like creature, cat की तरह, बिल्ली की तरह जिसका जो है ना शेप जो है यहाँ पर स्ट्रक्चर कंपेयर किया गया है, बिल्ली का जैसे बनावट है वैसे ही FOG की बनावट है। Highlights the beauty of nature, यहाँ ब्यूटी ऑफ नेचर को हाईलाइट किया गया है एक बहुत ही क्लेवर और अम्यूजिंग वे में। क्लेवर यानी कि बड़े ही चालाक तरीके से और बहुत ही मजेदार अम्यूजिंग वे में यानी कि बहुत ही मजेदार तरीके से कंपेयर किया गया है। ठीक है, इसके पोएट कौन है? वो है कार्ल सैंडबर्ग। कार्ल सैंडबर्ग को हमने क्या देखा भाई, एक्सेलेंट नेचर की ऑब्जर्वेशन बड़ी जबरदस्त है इनकी। नेचर को बहुत अच्छे तरीके से जो है ये एक्सप्लोर करते हैं, नेचर को बड़े अच्छे तरीके से ये अप्रिशिएट करते हैं। पोएटिक डिवाइसेस देख लेते हैं भाई। पोएटिक डिवाइसेस हैं यहाँ पर मेटाफर। मेटाफर बहुत सीधा सीधा सा है, एक्सटेंडेड मेटाफर है यहाँ पर। कैट के साथ FOG को जो है वो कैट के साथ कंपेयर किया गया है। यहां बच्चों एंजैममेंट भी है। एंजैममेंट समझते हो ना, एंजैममेंट होता है continuation without any punctuation marks. ठीक है, when the line is being continued to the next line without the use of punctuation mark। यहां देखो एक लाइन से दूसरी लाइन पर हम लोग आ गए हैं, यहां ना कोई no comma no full stop, यहां ना ही कॉमा है ना ही फुल स्टॉप है। ठीक है, तो ये क्या है, यहां पर एंजैममेंट है। वैसे ही इस लाइन में भी और इस लाइन में भी एंजैममेंट देखने को मिलती है। लाइन जो है वो नेक्स्ट लाइन में भी और ये वाली लाइन भी नेक्स्ट लाइन में कंटिन्यू हो रही है, तो इसे एंजैममेंट कहते हैं। ठीक है, आगे क्या है, पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन कहाँ है यहाँ पर भाई? FOG जो है, FOG एक नॉन लिविंग थिंग है, लेकिन FOG के लिए क्या वर्ड यूज किया गया है, क्या लाइंस यूज की गई हैं? यहां बोला गया है इट सिट्स लुकिंग, कि वो बैठी हुई है। ठीक है, FOG जो है उसके लिए क्या यूज करा है, कम्स, और फिर क्या यूज करा है, मूव्स ऑन। तो ये तीनों चीजें, वो जो है आती है, फिर वो बैठती है, फिर वो चली जाती है। तो यहां पर FOG को पर्सोनिफाई किया गया है। पर्सोनिफिकेशन यानी उसका व्यक्तिकरण किया गया है, उसके अंदर इस तरह की क्वालिटीज डाली गई हैं, उसको पर्सन के साथ कंपेयर किया गया है। जिस तरह से पर्सन आता है, जाता है और बैठता है, वैसे ही FOG को बोला गया है। तो FOG की यहाँ पर्सोनिफिकेशन है। एनालॉगी, यहाँ एनालॉगी है बच्चों। एनालॉगी का मतलब क्या होता है? एनालॉगी का मतलब होता है comparison on the basis of structure, on the basis of structure. यहां आपको पता है कि FOG को कैट के साथ कंपेयर किया गया है। जिस तरह से कैट का स्ट्रक्चर होता है, कैट की बनावट होती है, जिस तरह से कैट बैठती है वैसे ही FOG जो है वो छा जाती है। तो यहाँ एनालॉगी है। एनालॉगी का मतलब होता है शेप के, स्ट्रक्चर के बेसिस पर कंपैरिजन करना। तो FOG और कैट को क्यों कंपेयर किया गया है, क्यों एक बोला गया है? क्योंकि उनका स्ट्रक्चर एक जैसा है। ठीक है, फिर उसके बाद है इमेजरी। इमेजरी यहां पर किस तरह की इमेजरी यूज की गई है? Visual imagery. Visual imagery, जब आप इस पोयम को पढ़ते हैं तो वाकई में आप अपने मन में इमेजिन करने लगते हैं धुंध को। क्या आपके मन में धुंध नहीं चल रही थी जब आपने इस पोयम को पढ़ा? अगर चल रही थी तो इसका मतलब पोएट सक्सेसफुल है, आपके मन में एक FOG की इमेज बनाने में, ठीक है। तो FOG की इमेज जो है आपके मन में बन जाती है, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आ गया। तो जिस तरह से दो चीजें हो गई यहाँ पर, एक तो कैट के साथ कंपैरिजन है और दूसरा एक और अगर हम लोग डीप मीनिंग समझें तो ये है कि जिस तरह से खुशियां आती हैं और चली जाती हैं, वैसे ही दुख भी आते हैं और चले जाते हैं, इसलिए हमें परेशान नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे हम लोग करते हैं for anne gregory. जैसे कि मैंने आपको बोला कि anne gregory एक बहुत ही खूबसूरत सी लड़की है जिसके जो है वो ब्लॉन्ड हेयर है। इसके पोएट है विलियम बटलर यीट्स या फिर डब्ल्यू बी यीट्स जो है हम लोग इनको कहेंगे। क्या है इस पोएम में? यहाँ पोएम में बोला गया है पोएट, ये कॉन्वर्सेशनल पोएम है। कॉन्वर्सेशन चल रही है, कॉन्वर्सेशन किसके बीच में? एक यंग मैन और एक यंग वुमेन के बीच में, और वो बात कर रहे हैं कि खूबसूरती के बारे में, ठीक है, खूबसूरती के बारे में। Never shall a young man thrown into despair by those honey coloured ramparts at your ears, love you for yourself alone और not for your yellow hair. यहाँ पोएट कह रहा है कि कभी भी कभी भी कोई भी एक आदमी जो कि डिस्पेयर में यानी कि दुख में है, वो जो है उसे तुम्हें प्यार करना चाहिए सिर्फ तुम्हारे लिए, तुम्हारे उन हनी कलर्ड, हनी के साथ कंपेयर किया गया है। मैंने बोला ना ब्लॉन्ड, हनी का कलर भी ब्लॉन्ड होता है, येलोइश होता है, गोल्डनिश येलो जो है होता है, और ब्लॉन्ड हेयर भी वैसे ही होते हैं। तो उन्होंने कहा कि कोई भी जो है वो तुम्हें प्यार करेगा तो तुम्हारे हनी कलर्ड हेयर के लिए, love you for yourself alone, लेकिन उसे करना किस लिए चाहिए? तुम्हें तुमसे जो है वो प्यार करना चाहिए। यहां कंपैरिजन किया गया है इनर ब्यूटी और आउटर ब्यूटी में। इनर ब्यूटी का मतलब अंदरूनी खूबसूरती, आउटर ब्यूटी यानी कि जो बाहर से दिखती है। तो कहते हैं पोएट कि आपको एक ऐसे इंसान को, एक ऐसे इंसान से प्यार करना चाहिए जो आपको आपकी इनर ब्यूटी की वजह से पसंद करे। ये नहीं कि आप बहुत खूबसूरत हो तो इसलिए आपको पहली बार देखा अरे वाह कितने खूबसूरत हो, चलो जो है आप ही हमारे लिए परफेक्ट हो। जी नहीं, अंदर से भी इंसान खूबसूरत होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो देखने में बहुत खूबसूरत होते हैं, ठीक है, बहुत खूबसूरत है, लेकिन जब वो बात करते हो तो पता चलता है अरे ये तो बड़े रूड हैं, इनका तो नेचर बड़ा खराब है, ठीक है, ये तो बड़े ही खराब पर्सन है। बाद में पता चलता है उनकी इनर ब्यूटी, अंदर से वो बिल्कुल खूबसूरत नहीं होते, अंदर से वो बहुत खराब होते हैं। तो इस तरह के लोगों के लिए ये पोयम है कि भाई अंदरूनी खूबसूरती के लिए प्यार करो। But I can get a hair dye and set such color there, brown or black or carrot, that young man in despair may love me for myself alone and not my yellow hair. फिर उसके बाद anne gregory पता है क्या कहती है? anne gregory कहती है लेकिन मैं ना क्या करूंगी, मैं अपने बालों में डाई कर लूंगी, हेयर डाई समझ लो ना, बालों को मैं मैं रंगवा लूंगी, कैसा ऐसा कलर वहां पर सेट कर दूंगी, मतलब ऐसा कलर वहां पे मतलब मैं बिठा लूंगी, कैसा, ब्राउन या ब्लैक या कैरेट, कैरेट का मतलब कि ऑरेंज कलर, ठीक है, कि यंग मैन इन डिस्पेयर, वो जो आदमी जो मेरे प्यार में पड़ा हुआ है, जो है दुखी है क्योंकि मैं उसे रिजेक्ट करे जा रही हूँ, वो आदमी मुझे सिर्फ मेरे लिए प्यार करे, मेरे बालों के लिए नहीं। उसके कहने का मतलब है अगर मेरे बालों से प्यार करता है, मेरे पीले बालों से उसे प्यार है, मेरे ब्लॉन्ड हेयर से उसे प्यार है, तो मैं अपना बालों का कलर ही चेंज कर दूंगी ताकि वो मुझे मेरे लिए प्यार करे।
अगर उसने मुझे मेरे बालों का रंग देख के छोड़ दिया, कहने का मतलब उसका यही है कि अगर उसने कहा कि अरे अरे तुम्हारे तो बालों का कलर चेंज हो गया, अब मैं तुमसे प्यार नहीं करता, तो इसका मतलब वो पर्सन सही नहीं है। तो वो चाहती है कि उसे जो प्यार करे वो उसकी खूबसूरती की वजह से नहीं, उसकी मन की खूबसूरती की वजह से प्यार करे। I heard an old religious man but yesternight declare that he had found a text to prove that only God, my dear, could love you for yourself alone and not your yellow hair. फिर उसके बाद तीसरा फिर से पोएट कहते हैं कि मैंने रात को एक old religious man, old religious man यहाँ पर उन्होंने भगवान की बात की है कि भगवान ही है, ठीक है, भगवान ही, ओल्ड रिलीजियस मैन यानी कि एक जो है आ, जैसे यहाँ पर वो चर्च के फादर होते हैं, चर्च के फादर के लिए जो है वो बोल रहे हैं। यहाँ पर उन्होंने रिलीजियस मैन की जगह चर्च का फादर नहीं बोला क्योंकि अलग-अलग रिलीजन के लोग इसे पढ़ सकते हैं। तो आप ये मान लो कि किसी प्रीस्ट ने ऐसा कहा है, किसी पंडित ने, किसी विद्वान पुरुष ने ऐसा कहा है कि पिछली रात कहा था, उन्होंने प्रूफ किया है कि ऐसा लिखा हुआ है कि सिर्फ भगवान ही है जो हमें हमारे दिल के लिए, हमारी अंदरूनी खूबसूरती की वजह से प्यार करेंगे, हमारी बाहरी खूबसूरती के लिए नहीं। यानी कि पोएट ने ये डिक्लेयर करा है कि इस दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो आपको आपकी इनर ब्यूटी की वजह से पसंद करे, कोई भी ऐसा लड़का नहीं है। इस लड़की को वो समझा रहे हैं कि जो तुम्हें तुम्हारे लिए प्यार करे, तुम्हारी खूबसूरती को देखकर नहीं। और ये बात जो है वो कहीं ना कहीं सच है। तो यहाँ जो है वो पोएट इस लड़की को क्या-क्या समझा रहा है, इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स देख लेते हैं। बाय ट्रू लव, यहाँ जो है ना सच्चे प्यार की बात की गई है। True love is never based on physical attributes alone. सिर्फ फिजिकल एट्रीब्यूट्स पर नहीं होता कि आपकी हाइट बहुत सुंदर है, आप बहुत देखने में अच्छे हो, ठीक है, खूबसूरत हो, तो सिर्फ वो सच्चा प्यार नहीं है। True love is only based on the inner beauty. Inner beauty पर डिपेंड करता है। अगर आप अंदर से खूबसूरत हो, कोई आपको आपकी अंदरूनी खूबसूरती की वजह से पसंद करे, आपके हार्ट और आपके माइंड और आपकी सोल की वजह से करे कि आपका दिल बहुत खूबसूरत है, आप बातें बहुत सुंदर करते हैं, आपका मन, आपका माइंड, आपकी सोल, आपकी आत्मा बहुत पवित्र है, इसलिए आपसे कोई प्यार करे, उसे असली प्यार कहते हैं। It is only God who loves his people selflessly. सिर्फ भगवान ही है जो सेल्फलेसली, सेल्फलेसली यानी कि बिना किसी इच्छा के, बिना किसी इच्छा के, बिना किसी जरूरत के, मतलब आपको वो कहते हैं ना कि अनकंडीशनल जो है वो प्यार करते हैं। अनकंडीशनल प्यार की जो है यहाँ पर बात की गई है। वो कहते हैं ना, गोरे रंग पर ना इतना गुमान कर, गोरा रंग दो दिन में ढल जाएगा। तो यहाँ जो ये पोएट है, ये इतनी लंबी पोयम उन्होंने यही समझाने के लिए लिखी है। आगे यहाँ पर राइम स्कीम है A B C B D B, ठीक है, ये राइमिंग स्कीम है। राइमिंग स्कीम मैंने आपको बताया ही कि कैसे पता करते हैं, ठीक है। आगे पोएटिक डिवाइसेस यहाँ देख लेते हैं, बड़े इंपॉर्टेंट है पोएटिक डिवाइसेस बच्चों। मेटाफर है यहाँ पर, एनी के हेयर को कंपेयर किया गया है रैम्पार्ट्स ऑफ दी, मैंने यहाँ हेयर लिख दिया, ramparts of the fort, ramparts of the fort के साथ जो है वो कंपेयर किया गया है। बच्चों भाई ये ध्यान से समझ लो क्या बोल रही हूं मैं।
यहां बोला गया है by those ramparts at your hair. Ramparts का मतलब क्या होता है पहले मैं आपको बता देती हूँ। कोई भी जो किला होता है, किले के आसपास एक दीवार होती है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। वैसे ही जो हमारे बाल है वो हमारे कानों को ऐसे ढक लेते हैं, ठीक है, हमारे कानों को वो प्रोटेक्ट करते हैं। तो इस तरह से ये जो है ना रैम्पार्ट्स के साथ उसे कंपेयर किया गया है कि तुम्हारी जो ये जुल्फे गिर रही है ना तुम्हारे चेहरे पर और तुम्हारे कानों को ढक रही हैं, इसी हनी कलर्ड हेयर के लिए जो है वो तुम्हें कोई प्यार कर रहा है, ठीक है। तो मेटाफर हो गया यहाँ पे रैम्पार्ट्स, यानी कि बालों को बिल्डिंग की जो, जो किसी फोर्ट है, किसी किले की प्रोटेक्टिव लेयर के साथ, वॉल के साथ कंपेयर किया गया है। यहां पर एलिट्रेशन है बच्चों। एलिट्रेशन का मतलब आपको पता है repetition of the consonant sounds. Your yellow, एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, योर येलो और यहां पर योर येलो और यहां पर सेट सच। यहां पर आप देखोगे वाई और वाई रिपीट हो रहा है योर येलो में, repetition of the consonant sound, लेकिन वर्ड की स्टार्टिंग में होनी चाहिए वाई वाई। सेट सच में एस एस जो है वो रिपीट हो रहा है और येलो योर येलो में भी वाई वाई जो है वो रिपीट हो रहा है। तो ये एलिट्रेशन है यहाँ पर। तीसरा है यहाँ पर एनाफोरा। एनाफोरा का मतलब होता है रिपीटिशन। रिपीटिशन यहाँ कहाँ देखने को मिलता है बच्चों, ये देखो, that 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 he had found a text to prove that only God my dear. यहां पर जो है बोला गया है कि एक टेक्स्ट है, एक किताब है जिसमें ये लिखा हुआ है कि सिर्फ भगवान ही है जो आपको सेल्फलेसली प्यार करेंगे। तो ये दैट दैट रिपीट हो रहा है, तो that is your anaphora. Anaphora का मतलब हो गया रिपीटिशन जब होता है किसी शब्द का कॉन्सिक्यूटिव लाइंस में। कॉन्सिक्यूटिव लाइन यानी एक लाइन के बाद दूसरी लाइन। भाई बच्चों, हर वीडियो में जितने भी मैंने आपको माइंड मैप्स करवाए हैं सभी में मैंने आपको पोइटिक डिवाइसेस कराए हैं। पोइटिक डिवाइसेस को बहुत अच्छे से समझना है आप लोगों ने, ठीक है। अब आई होप आपको ये पोएम जो है वो समझ में आ गई होगी। फिर से मैं आपको एक बार बता देती हूँ ताकि आप याद रखें कि ये पोएम किस बारे में है। ये है inner beauty versus outer beauty, कि कोई आपको प्यार करे तो आपके मन के लिए करे, आपके दिल के लिए करे, आपकी आत्मा के लिए, आपके दिमाग के लिए, कि वो खूबसूरत है इसलिए, आपकी खूबसूरती के लिए नहीं, क्योंकि आपको पता है कि खूबसूरती हमेशा नहीं रहती, बुढ़ापा भी आ जाता है, खूबसूरती जो है वो एक दिन ढल जाती है। तो यहाँ जो है हम पोएम को खत्म करते हैं और देखते हैं सैंपल पेपर का क्वेश्चन। आपका जो लेटेस्ट सैंपल पेपर है उसमें से ये जो है वो क्वेश्चन लिया गया है। तो यहाँ आपको एक आरटीसी दिया हुआ है, एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इस पर बेस्ड क्वेश्चंस है। चलिए उनको फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। But I can get a hair dye and set such color there, brown or black or carrot, that young man in despair may love me for myself alone and not my yellow hair. भाई ध्यान से इस पैराग्राफ को देखो, ये जो सेकंड पैराग्राफ है इस पोएम का, इस पर बेस्ड जो है वो क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन है बच्चों, what is the poet's tone in the extract? Tone कैसी है पोएट की?
कैसी टोन है? A thoughtful, authoritative, agitated, insulting, argumentative. दो दो चॉइसेस आपको दी हुई हैं। तो कैसी है टोन, कैसी है, किस तरह से तरीका है उनका बोलने का? भाई यहाँ पर उनका तरीका है थॉटफुल। थॉटफुल यानी कि वो सोच रहे हैं, थॉटफुल है, सोच सोच के जो है वो बोल रहे हैं, और आर्ग्यूमेंटिव है, बहस कर रही है। जो ANNE GREGORY वो बहस करते हुए बोल रही है। अथॉरिटेटिव नहीं है, वो अथॉरिटी नहीं दिखा रही है। कई लोग सोच सकते हैं कि वो बोलेगी मैं ऐसे करूंगी, मैं ऐसे करूंगी, नहीं, अथॉरिटी नहीं दिखा रही है वो, ना ही वो गुस्से में है, एजिटेटेड भी नहीं है, और ना ही वो किसी की इंसल्ट कर रही है। She is just thoughtful. यहाँ पर जो पोएट है वो थॉटफुल है, ANNE GREGORY भी थॉटफुल है, और ये आर्ग्यूमेंटिव है। आर्ग्यूमेंट करिए कि ठीक है, अगर कोई मुझे मेरे बालों के लिए प्यार करेगा तो मैं अपने बालों का रंग बदल लूंगी। तो यहाँ आपका आंसर हो गया बच्चों डी, 1 एंड 5। आगे चलते हैं। What causes a young man to despair according to the extract? भाई बच्चे बहुत सारे हैं जो कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ डिस्पेयर वर्ड क्यों यूज किया गया है? डिस्पेयर का मतलब है सैड। ये जो यंग लड़का है वो सैड क्यों है इस एक्सट्रैक्ट में? भाई सैड इसलिए है because of being rejected by the women, as he is rejected by the love of his life. ये जो लड़का है ये ANNE GREGORY से बड़ा प्यार करता है, और ये डिस्पेयर में इसलिए है क्योंकि ANNE GREGORY उसे रिजेक्ट कर रही है, क्योंकि ANNE GREGORY को ऐसा लग रहा है कि ये मुझे मेरी आउटर ब्यूटी की वजह से पसंद करा है, इनर ब्यूटी की वजह से नहीं, इसीलिए ये लड़का यहाँ पर दुखी है रिजेक्शन की वजह से। Identify the reason for the speaker's need to colour her hair as per the extract. यहां बोला गया है कि ये बताओ कि ANNE GREGORY अपने बालों को क्यों रंगवाना चाहती है, क्या रीजन है? Her control over what makes her look beautiful, वो कंट्रोल करना चाहती है कि मैं कैसी दिखती हूँ, मैं कैसे खूबसूरत दिखती हूँ। दूसरा, her desire to be loved for inner beauty, वो चाहती है कि कोई उसे उसकी इनर ब्यूटी की वजह से प्यार करे। तीसरा, her need to change people's perception about beauty, वो लोगों की खूबसूरती को लेकर जो धारणा है उसे बदलना चाहती है। या फिर D, her conviction that she is beautiful inside, वो मानती है कि मैं अंदर से खूबसूरत हूँ। तो ठीक है, ये सी और डी भी हो सकता है। बहुत सारे बच्चे जो है वो कहेंगे कि मैम सी और डी भी तो सच है, लेकिन अगर हम लोग पोयम की बात करें तो वो अपने बालों को क्यों रंगवाना चाहती है, इसीलिए स्पेशली रंगवाना चाहती है क्योंकि वो चाहती है कि ठीक है तू मुझे मेरे येलो बालों की वजह से पसंद कर रहा है ना, तो मैं अपने बालों का रंग ही बदल दूंगी, ठीक है, मैं अपने बालों का रंग बदल के कोई और रंग जो है वहां पर करवा लूंगी ताकि तू मुझे मेरी इनर ब्यूटी की वजह से पसंद करे। तो यहां पर होगा आंसर बी। आगे है कंप्लीट द एनालॉगी। भाई यहाँ पे एनालॉगी दी हुई है, जैसे आपको मैट के पेपर्स आते हैं, ठीक है, येलो का मतलब ब्लॉन्ड होता है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब कैरेट कौन सा कलर है भाई? कैरेट है ऑरेंज कलर। अब बच्चे मुझसे पूछेंगे कि मैम कैरेट ऑरेंज कलर की कब से होने लगी, कैरेट तो लाल रंग की होती है। तो बच्चों आपने बाजार में जब गर्मियों में, अभी तो सर्दियों में लाल लाल गाजर जो है वो आ रही है, लेकिन गर्मियों में जो है वो कैसी आती है, जिसे कि पिंक कैरेट बोला जाता है, पर वो होती ऑरेंज कलर की है, ठीक है, जिसे पिंक कैरेट या फॉरेन की कैरेट जो है वो बोला जाता है, अमेरिकन कैरेट जो है जिसे बोला जाता है, वो कैसी होती है दिखने में? ऑरेंज कलर की होती है ना, जो नूडल्स में, चाउमीन में, चाइनीज खाने में जो है वो डलती है, तो वो ऑरेंज कलर की होती है। तो वो तभी तो कहती है मैं अपने बालों का कलर कैरेट करवा लूंगी, यानी कि ऑरेंज करवा लूंगी। She wants to say orange not red. Okay, now select the sentence in which the word set is used in a similar manner as line 2 of the extract. बच्चों ऐसा ही क्वेश्चन हमने the book that saved the earth में भी किया था, जिसमें प्रेजेंट के चार चार मीनिंग दिए हुए थे, चार सेंटेंस में चार तरह के मीनिंग थे। यहां भी सेट वर्ड के तीन मीनिंग आपको दिए हुए हैं, तीन तरीके से, ठीक है। तो आपको पहचानना है कि एक्चुअली पोएम में इसका क्या मतलब था। I want to set him up and get my work done this time. मैं उसे सेट करना चाहती हूँ। सेट का मतलब मैं उसे ठीक करना चाहती हूँ, मैं उसे ठीक कर दूंगी और आज रात को ही उससे सारा, मतलब अब मैं उससे सारा काम जो है वो करवा लूंगी। दूसरा, do you have another set of books that I can read? क्या तुम्हारे पास किताबों का दूसरा सेट है? यहाँ सेट का मतलब हो गया और बंडल है किताबों का। और तीसरा है the dessert needs to be set for two hours before being served. इस डेजर्ट को दो घंटे के लिए सेट करके रखना पड़ेगा, यानी जमा के जो है सेट करना पड़ेगा। तो जब डेजर्ट को सेट करके रखना पड़ेगा, जैसे आइसक्रीम है, आइसक्रीम बनाई तुमने तो उसको सेट करके रखोगे, ठीक है, वो सेट हो जाएगी, यानी कि वो जो है वो बन जाएगी, तैयार हो जाएगी। वैसा ही वो यहाँ यही बोल रही है कि and set such colour there, मैं अपने बालों में ऐसा रंग बिठा लूंगी ताकि वो बैठ जाए, सेट हो जाए वहां पे। तो यहाँ होगा इसका आंसर सी, ठीक है, सी होगा इसका आंसर। तो इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो आपको एग्जाम में आने वाले हैं, तो ध्यान से पोएम का जो है वो मीनिंग तो समझना ही है, उसकी अच्छी सी एनालिसिस भी समझनी है, ठीक है। आई होप जो है ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.